अगर आप एक Instagram user है और आप चाहते हैं कि जो आप Instagram के उपर post करें उसके उपर अच्छे likes आएं comments आएं और साथ ही आपके followers इंग्रीज हो तो उसके लिए आपको कुछ चीजों का ध्यान रगना होता है जिसमें से एक होती है content यानि जो content आप उसके उपर post कर रहे हैं वो बहुत interesting होना चाहिए attractive होना चाहिए और एक जो सबसे important चीज है कि जब भी आप अपने Instagram के थूँ कोई post करें तो उसमें जो hashtags आप यूज करते हैं वो बहुत ही trending hashtags होने चाहिए या फिर topmost used hashtag होने चाहिए बट कोशन यह आता है कि इस तरीके के hashtag का हमें कहां से पता चलेगा कैसे हम जान सकते हैं कि कौन सा जो hashtag हम यूज कर रहे हैं वो trending में है या नहीं है या फिर वो हमारे post से related है या नहीं है इस सारे questions का जवाब आज आपको इस वीडियो में हम देंगे तो हमारी वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और अगर आप हमारे चानल पर नहे हैं तो आप हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर करें हेलो अब्रीबन नमस्कार मेरा नाम है गौरफ चौधरी फाउंडर ऑफ ग्राफिक विला तो जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया आज इस वीडियो में कुछ ऐसी साइट्स के बारे मैं आपको बताने वाला हूं जिनकी मदद से आप इंस्टाग् फॉपर जब भी कोई पोस्ट करते हैं तो आपके पोस्ट से रिलेटेड हश्टेंग आप उन साइट पे धू Gospel सकते हैं इवन जो ट्रेंदिंग हश्टेंगा हैं और इसका फाइदा यह होता है कि जब भी आप ऐसे रेलेवेंट हैश्टेक्स को यूज करते हैं अपने पोस्ट के साथ तो आपकी पोस्ट की रीच बढ़ जाती है बहुत ज्यादा है ज्यादा से ज्यादा लोगों तक आप अपने पोस्ट को पहुंचा सकते हैं यूसफुल यह साइट से और ना केवली आपको हैश्टेक्स के बारे में बदाएंगी बल्कि आप अपने इंस्टाग्रम प्रोफाइल को किस तरीके से और बूस्ट कर सकते हैं और उसकी रीच को इंक्रीज कर सकते हैं फॉलोवर्स अपने बढ़ा सकते हैं इस सारी चीजे आप इन www.flick.tag इस साइट को जब आप ओपन करेंगे तो आपको इसके ओपर बहुत सारे अलग-अलग टूल्स देखने को मिल जाएंगे जिसकी मदद से आप अपने इंस्टाग्राम प्रोफाइल को मैनेज कर सकते हैं और साथ ही relevant hashtags यापको suggest करेगा यानि जिस तरीके का post आप अपने Instagram साइट के ओपर कर रहे हैं उसके लिए कौन-कौन से hashtags इस्तमाल आप कर सकते हैं वो सारे suggestions आपको इसके ओपर मिल जाएंगे तो एक बहुत ही well-known app है flick और बहुत ही असान तरीके से आप इसको यूज कर सकते हैं बहुत यह benefit आपको देगी अगर आप Instagram के लिए इसको यूज करते हैं तो flick को आप as a mobile app भी यूज कर सकते हैं अपने mobile के इंदर download कर सकते हैं और अपने Instagram account को जिसको आप manage कराना चाहते हैं उसको आप इससे connect कर सकते हैं flick आपको hashtag as well as आपके profile की analytics में भी help करती है तो आप बात करते हैं हमारी second website की जिसका नाम है hashtagify, hashtagify के जाने के लिए आपको google पर type करना है hashtagify.me इस site पर जब आप जाते हैं तो इस पर कई सारे cool features आपको मिल जाएंगे जिसकी मदद से आप अपने Instagram profile को manage कर सकते हैं अपने post जो आप Instagram के उपर करते हैं उससे related hashtag use कर सकते हैं और भी कई सारे cool features आपको इसके उपर मिलते हैं hashtagify की मदद से आप अपने profile की performance को monitor कर सकते हैं यानि किस तरीके से आप अपने profile को और better बना सकते हैं किस तरीके के post किस time पर आपको post करने चाहिए यह सारे suggestions आपको hashtagify में मिल जाएंगे जब एक बार आप अपना account Instagram का account आप इससे connect कर देंगे तो इस तरीके के सारे suggestions आपको देगा ताकि आप अपने profile को और better बना सकें चलिए बात करते हमारी site number 3 की जिसका नाम है in grammar in grammar पर जाने के लिए आपको Google पर टाइप करना है in grammar.com in grammar site ना केवल आपके hashtags को suggestion में, hashtag की suggestion में आपकी मदद करती है बलकि यह एजा Instagram marketing के लिए बहुत ही useful app है क्योंकि इसके अंदर कई सारे features हैं जैसे की profile analyzer, growth analytics, smart targeting, post scheduling और hashtags जैनि इन सब features को आप use कर सकते हो, अपनी Instagram profile को आप इससे connect जब करते हो तो इन सारे features को आप use कर सकते हो और जान सकते हो कि exactly आपको कहां काम करने की ज़रुत है जिसे कि आपकी profile आपके post और आपके followers increase होंगे तो बहुत एक useful site है और जो पहुत अच्छा feature है इसका वो यह है कि अगर आप Instagram के थूप कुछी sales करना चाते हैं Instagram shop के थूप कुछी sales करना चाते हैं तो उसमें भी यह आपकी बहुत अलग-अलग तरीके से मदद करेगा यानि पूरे आपकी sales को monitor करने में मदद करेगा तो overall यह बहुत एक useful app है especially अगर आप Instagram यूज कर रहे हैं और Instagram के थूप अपना business manage करना चाते हैं तो यह app जो है आपकी बहुत ज़्यादा मदद कर सकता है इसको भी आप as a app यूज कर सकते हैं या फिर इसकी website पे जाकर अपना एक account बनाकर उसको भी यूज कर सकते हैं तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारे site number 4 की जिसका नाम है right tag राइट टैग पर जाने के लिए आपको Google पर टाइप करना है right tag.com इस site पर जाकर भी आप बहुत अच्छे hashtags सर्च कर सकते हैं अपने post से related trending hashtags सर्च कर सकते हैं और बहुत ही instant आपको hashtag से suggest करता है यानि जो सबसे ज्यादा used होने वाले hashtag हैं जिसकी मदद से आप ज्यादा स्यादा लोगों तक पहुंच सकते हैं उस तरीके के hashtags यह आपको बहुत ही instant suggest करता है साथ ही इसके अंदर भी आप अपने profile की performance को monitor कर सकते हो और अपने post को schedule कर सकते हो जैसे कि हम सब hashtag की site को use कर सकते हो और अपने post को Instagram के ओपर sharing कर सकते हो तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अब हमारी 5th site की जिसका नाम है all hashtag all hashtag पर जाने के लिए आपको simply google में type करना है all hashtag.com इस site पर जाकर भी आप instant और बहुती fast तरीके से trending hashtags ढून सकते हैं और जिस तरीके से इसका नाम है all hashtag यानि ये सभी social media platforms के ओपर hashtag के लिए काम आता है यानि जब भी आप कोई किसी भी social media platform के ओपर कोई post करते हो तो उससे related hashtags आप यहाँ find कर सकते हो और उनको simply copy paste कर सकते हो अपने post के साथ all hashtag को आप site पर यूज करी सकते हैं साथ ही अगर आप चाहें तो इसको आप mobile application की तरह भी अपने mobile पर download करके play store से इसका use कर सकते हैं तो चलिए बार करते हैं हमारी site number 6 की जिसका नाम है display purpose इस site पर जाने के लिए आपको simply google पर टाइप करना है display purpose.com इस site पर जाकर भी आप अपने business से related अपने post से related relevant और trending hashtags find कर सकते हैं और साथ ही इस site के ओपर आपको कुछ ऐसे blog post देखने को मिलेंगे और पढ़ने को मिलेंगे जिसकी मदद से आप जान सकते हैं कि instagram के ओपर क्या right time है post करने का किस तरीके का content आप उसके ओपर post कर सकते हैं और भी बहुत कोज यानि instagram से related जो भी information था है जो information बहुत ही useful होती है instagram की profile को boost करने के लिए वो आप इसके ओपर देख सकते हैं उसकी information के बारे में जान सकते हैं पढ़ सकते हैं और suggestions को अपनी profile के ओपर implement कर सकते हैं जैसा कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया कि hashtag एक बहुत ही important role play करता है हमारे social media posts के लिए फिर चाहें वो आपके personal profile हो या फिर आपके business से related कोई profile हो उसको manage करने के लिए hashtags का बहुत ही important role होता है और ये sites और apps जो मैंने आपको इस video में बताई हैं ये definitely आपको मदद करेंगी आपके post को जादा से जादा लोगों तक पहुचाने में आपके followers को increase करने में तो इस sites का जरूर यूज़ करें जब भी आप Instagram के ओपर कोई post करते हैं या किसी भी social media platform के ओपर आप कोई post कर रहे है तो hashtag ढूणने के लिए insights का जरूर use करें ताकि आप जादा से जादा लोगों तक पहुच सकें अपने business को जादा से जादा लोगों तक पहुचा सकें अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको जरूर लाइक करें और इस वीडियो से अगर कोई suggestion या कोई question आप हमसे पूछना चाहते हैं तो नीचे comment box में comment करके पूछ सकते हैं इस तरीके का और भी information यानि digital marketing से related information को जानने के लिए हमारे YouTube चानल को जरूर subscribe करे साथ ही बैल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अप्लोड करते हैं तो उसकी notification आपको मिल जाए Thank you so much, जय हिन